स्वागत है दोस्तों आप सभी को टिकिराच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने MI A1 या फिर इसी भी Redmi phone पे network जो आपका काम नहीं कर रहा है नेटवर्क का जो आपका problem आता है उसे आप कैसे solve कर सकते है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों हो सकता है कि आपका network जो है शो नहीं कर रहा हो या फिर आपका internet काम नहीं कर रहा है डाटा शो नहीं कर रहा है 4G network काम नहीं कर रहा है, 3G network काम नहीं कर रहा है, या फिर आपका, जो आपका network है वो बिल्कुल शोई नहीं कर रहा है, तो यह सारे प्रॉबल्म, network का problem का आप कैसे solve कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको बताऊंगा, वीडियो के साथ बने रही है, साथी साथ दोस्तों चैनल क सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना, और यदि आप online पैसे कमाना चाहते हैं, तो वीडियो डिस्क्रिप्शन आप चेक आउट कर सकते हैं, चलिए बिना देर की हुए शुरू करते हैं, दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने mobile के settings पर जाना है, उसके बाद मे यहां पर आप देख सकते हो network setting reset, ठीक है, लेकिन network setting reset से जमें जाने से पहले हम back आते हैं, और यहां पर sim card and mobile network पर आपको click करना है, उसके बाद में जो sim पर आपको network नहीं मिल रहा है, या फिर network का problem आ रहा है, उस sim को आप select कर लिजेगा, और यहां पर दोस्तों आपको preferred network type प आपको यहां पर preferred LTE show करेगा, यह करेगा, ठीक है, वरना यहां यहां पर यहां पर काम नहीं कर रहा है, तो आप preferred 3G पर click करके भी आप network check कर सकते हो एक बार, ठीक है, उसके बाद में दोस्तों बेक आके यहां पर आपका यह mobile यह वोल्टी है, तब आप यहां पर आपने 3G select क्या है, तो वोल्टी को आप on कर सकती हो, off रख सकती हो, ठीक है, चेक करने के लिए, उसके बाद में दोस्तों यहां पर mobile network पर यह दिया हम चले जाते हैं, तो automatically select the network इसे आपको यह automatic आपको रखना है, ठीक है, इसे आपको automatic रखना है, उसके बाद में अभी हम चलते हैं, network setting क आपको जाना है, अभी दोस्तों यहां पर क्या होगा, wifi, mobile data, आपका यहां पर bluetooth और यह sim सारा आपका reset हो जाएगा, ठीक है, अभी क्या होता है कि कभी कभी हमारा network वगेरा में हम जो छेटखानी कर लेते, settings वगेरा में, या फिर गलती से settings वगेरा जो छेटखानी हो जाता है इसी वज़े से हमारा network वगेरा काम नहीं करता है, तो okay इसमें क्या कर सकते है, आप complete अपना network का reset कर सकते है, setting को, ताकि company से जो settings आता है, उसी में by default बेट जाए, उसके लिए आपको सबसे नीचे reset setting पे click करना है, और यहां पर आपको अपना password है तो भर देना है, उसके बाद automatically reset हो जाएगा, तो यह करने के बाद में दोस्तों आप अपना mobile के एक बार switch on से switch off करके switch on कर लिजएगा, restart कर लिजएगा, उसके बाद में आपका जितना भी network का problem है, वो solve हो जाएगा, ठीक है, एक बार आप settings में जाके अपना about phone पे जाके system update में जाके एक बार system check भी कर होता है, तो कभी-कभी motherboard में या फिर SIM slot में हमारे inbuilt motherboard में problem होने के बाद जिसी भी होता है, ठीक है, तो यह था problem का solution, उमीद करता हूँ, वीडियो पसंद आएगा, thanks for watching.